Hello students, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम Class 4 English Grammar का चैप्टर Pronouns करेंगे। इस चैप्टर का हर एक कंसेप्ट हम बहुत ही अच्छे से डिटेल में प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व कर करके समझेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। स्टूडेंट्स, हम Learning Notebook चैनल पर Class 4 English Grammar का पूरा सिलेबस कवर करने जा रहे हैं, तो इस वीडियो को तो देखें ही, साथ-साथ हमारे चैनल Learning Notebook को अभी सब्सक्राइब करें। और हाँ, एक और बात, इस वीडियो को देखने के बाद इस चैप्टर Pronouns के लिए आपको कोई और वीडियो देखने की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ेगी। So let's see what all topics we are going to cover today in this video. सबसे पहले हम समझेंगे what are pronouns, फिर हम सीखेंगे टाइप्स ऑफ pronouns यानी personal pronouns and demonstrative pronoun, और इन दोनों के ऊपर मैं आपके साथ करूंगी Practice Exercise भी। फिर नेक्स्ट हमारा टॉपिक होगा difference between demonstrative pronouns and demonstrative adjectives, और आखिरी में स्टूडेंट्स मैं आपको दूंगी एक mix exercise in types of pronouns पर। So let's start with our first topic, pronouns. तो Pronouns क्या होते हैं? Pronoun is a word used in place of noun. तो Pronoun वो होते हैं जो हम नाउन की जगह यूज करते हैं। Pronoun ऐसे वर्ड्स हैं जो हम नाउन की जगह यूज करते हैं। मैं कुछ सेंटेंसेस आपको इधर दिखा रही हूं। Mrs Veena is the principal of this school. Mrs Veena is also a great teacher. All the students respect Mrs Veena. अब स्टूडेंट्स, इन सब सेंटेंसेस में हम बार-बार मिसेस वीना, मिसेस वीना बोल रहे हैं, तो क्या ये सेंटेंसेस अच्छे लग रहे हैं सुनने में? नहीं, हम बार-बार मिसेस वीना, मिसेस वीना ही बोले जा रहे हैं। तो ये जो नाउन हुआ मिसेस वीना, इसकी जगह अगर हम कोई और वर्ड यूज करें तो वो वर्ड कहलाते हैं Pronoun. जैसे कि she is also great teacher. अब मैंने नाउन मिसेस वीना हटा के यहाँ पे शी लगा दिया। बात मैं अभी भी उन्हीं की कर रही हूँ, मिसेस वीना की कर रही हूँ, पर अब मैं शी बोल रही हूँ। She is also a great teacher. तो जो शी है वो एक Pronoun है। It is used in place of noun.
इसी तरह से अब ये वाला सेंटेंस है, यहाँ पे मैं इसको मॉडिफाई करके लिख दूं all the students respect her. अब मिसेस वीना की जगह मैंने यहाँ हर लिख दिया, तो हर भी एक Pronoun है, वो मैंने नाउन की जगह यूज किया है। अब देखो ये सेंटेंसेस अब अच्छे लगेंगे रीड करने में। Mrs Veena is the principal of this school, she is also a great teacher, all the students respect her. अब सही लग रहे हैं ना ये सेंटेंसेस? बार बार हम मिसेस वीना मिसेस वीना बोलते हुए नहीं अच्छे लग रहे। तो ये जो ऐसे वर्ड्स होते हैं जिन्हें हम नाउन की जगह यूज करते हैं वो कहलाते हैं Pronouns. तो जो ये वर्ड्स हैं जैसे कि I, me, he, she, it, we, they, who, that, yours, his, her, them, those, ये सभी होंगे Pronouns. ऐसे ऐसे और भी वर्ड्स होते हैं, वो हम आगे अभी इस वीडियो में देखेंगे। ये सब वर्ड्स यूज होते हैं इन प्लेस ऑफ नाउन, तो ये कहलाते हैं Pronouns. Now let's understand types of Pronouns. Pronouns are classified into following types. So students, in this class we will do two types of pronoun. पहला है Personal Pronoun और दूसरा हम सीखेंगे Demonstrative Pronoun. So let's first talk about Personal Pronoun. A pronoun that stands for a person or a thing is called a personal pronoun. तो जो Pronoun किसी पर्सन के लिए या किसी चीज के लिए यूज करा जाता है उसे कहते हैं Personal Pronoun. Pronouns like I, we, you, he, him, she, her, it, they, them, ये सभी हैं Personal Pronouns. जैसे कि अभी हमने जब मिसेस वीना का एग्जाम्पल किया था तो वहां पे हमने Pronoun यूज करे थे she, हर, ठीक है, तो वो Personal Pronouns थे। अब ये सब ये यहाँ पे मैंने आपको देने की कोशिश करी है एक लिस्ट जो क्वालिफाई होती है Personal Pronouns के लिए। अब ये जो Personal Pronouns हैं ये तीन तरीके के होते हैं। फर्स्ट पर्सन, अब जब मैं अपने बारे में, हम जब अपने बारे में बात करते हैं तो हम यूज करते हैं I, me, mine, we, us. जैसे कि हम बोलते हैं ना I am going, we are fine, we are going out tonight. तो ये फर्स्ट पर्सन Pronoun है, हम जब अपने बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है।
अब अगर मैं किसी, अब मैं सामने वाले से बात कर रही हूँ, किसी से बात कर रही हूँ, तो वो सेकंड पर्सन Pronoun यूज करते हैं, जैसे कि you and yours. जैसे कि हम बात करते हैं are you fine, are you coming with me, you are looking good. तो ये सब क्या है? ये हैं Personal Pronouns, पर ये सेकंड पर्सन है, ठीक है। थर्ड होते हैं जब हम, अ, उस पर्सन की बात कर रहे हैं जो उस टाइम वहां पे प्रेजेंट नहीं है। इसके लिए हम यूज करते हैं he, him, his, she, her, hers, it, they, them, theirs. ये सब क्या हुए? थर्ड पर्सन, जब वो लोग वहां पे प्रेजेंट नहीं है, उनके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो ये सभी क्या कहलाते हैं? Personal Pronouns. आइए एक एग्जाम्पल देखते हैं। ये कॉन्वर्सेशन है प्रिया और सुचि के बीच में। प्रिया कहती है I like Swati ma'am, do you? मुझे स्वाति मैम अच्छी लगती हैं, क्या तुम्हें भी? सुचि कहती है yes, she is an excellent teacher. हाँ, वो एक बहुत अच्छी टीचर हैं। तो पहले सेंटेंस में प्रिया अपने बारे में उसने बोला I like Swati ma'am, तो यहाँ पे ये जो आई है वो हुआ एक Personal Pronoun, जब उसने अपने बारे में बात करी आई। फिर वो कहती है do you, अब यू उसने सुचि से पूछा है, ठीक है, तो यहाँ पे ये जो यू है वो भी एक Personal Pronoun ही है। फिर सुचि कहती है she is an excellent teacher. अब शी जो है वो स्वाति मैम के लिए यूज हुआ है, तो शी भी एक Personal Pronoun है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स ये आई, you, she, ये तीनों फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन Pronouns हैं, ये Personal Pronouns हैं और ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पर्सन की कैटेगरी में आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इन दोनों सेंटेंसेस में फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन Pronoun का यूज हुआ है। फर्स्ट पर्सन कौन है? आई, प्रिया जब अपनी बात कर रही है। सेकंड पर्सन कौन है? यू, जब वो सुचि से पूछ रही है। और थर्ड पर्सन कौन है? शी, जब वो स्वाति मैम के लिए बोल रही है सुचि, ठीक है स्टूडेंट्स। एक और एग्जांपल देखते हैं। Tara is a dancer. Last night she danced so well that everybody praised her. तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हम थर्ड पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं, तारा के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो इधर Pronouns है वो कौन कौन से हैं Personal Pronouns? शी, हर, ये दोनों हुए Personal Pronouns.
तो स्टूडेंट्स फ़र्स्ट, सेकंड और थर्ड पर्सन में हमें सिंगुलर और प्लूरल Pronouns यूज़ करते हैं। कैसे? देखिए फ़र्स्ट पर्सन के लिए जब सिंगुलर की बात कर रहे हो, सिर्फ़ एक ही जने की बात कर रहे हो, तो हम यूज़ करते हैं आई, मी, माइन। पर अब अगर हमें एक से ज़्यादा लोग के बारे में बात करनी है फ़र्स्ट पर्सन के लिए, तो हम बोलते हैं वी, अस या आस। जैसे कि सिंगुलर में हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं I play, right, मैं खेलती हूँ। और अगर एक से ज़्यादा के लिए यूज़ करना होता है तो हम कहते हैं we play, हम खेलते हैं। ठीक है, अब ऐसे ही सेकंड पर्सन में मैंने आपको बताया कि सिंगुलर में हम यू या योर्स यूज़ करते हैं, पर सेकंड पर्सन में प्लूरल के लिए भी हम यू या योर्स ही यूज़ करते हैं। दोनों में सेम ही होता है, एक जने के लिए भी और एक से ज़्यादा के लिए भी। जैसे कि एग्जाम्पल देती हूँ, एक बच्चे को हम कह रहे हैं you are a beautiful girl, right, तो ये एक गर्ल के लिए हम बात कर रहे हैं। अब अगर मुझे एक से ज़्यादा के बारे में बात करनी है, जब भी मैं कहूँगी यू आर ब्यूटीफुल गर्ल्स, तो यहाँ पे Pronoun हमने क्या यूज़ करा है? यू। दोनों ही सेंटेंस में यू एक ही Pronoun यूज़ हुआ है, राइट। अब थर्ड पर्सन की बात करते हैं। सिंगुलर में थर्ड पर्सन के लिए हम यूज़ करते हैं ही, हिम, हिज. और क्या होते हैं? और होते हैं she, her, hers, जब हम गर्ल्स की बात करते हैं। और एक और होता है it, right. तो ये थर्ड पर्सन को रेफर करते हैं जब हम सिंगुलर बात कर रहे हैं, सिंगुलर Pronouns हैं ये। इसी तरह से प्लूरल Pronouns होते हैं थर्ड पर्सन के लिए, क्या क्या? दे, देम, देयर्स। ठीक है, तो ये एक टेबल मैंने आपके रेफरेंस के लिए यहाँ पे बनाई है, बहुत यूजफुल टेबल है, इसे ध्यान से देखिए। तो स्टूडेंट्स, ये जो सारे Pronouns अभी मैंने आपको समझाए हैं, इनमें एक ये भी बात समझनी जरूरी है कि ये कौन से जेंडर के लिए यूज होते हैं। क्या हम इन्हें मेल के लिए यूज कर सकते हैं या फीमेल के लिए यूज कर सकते हैं या दोनों के लिए यूज कर सकते हैं। तो ये पॉइंट समझना भी बहुत जरूरी है। तो ये जो फर्स्ट और सेकंड पर्सन के Pronoun हैं, ये दोनों जेंडर्स के लिए यूज हो सकते हैं, मेल के लिए भी और फीमेल के लिए भी। फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट पर्सन की बात करते हैं पहले, I am eating. अब ये जो सेंटेंस है, अगर लड़का बोल रहा है तो उसका मतलब हो जाता है मैं खा रहा हूं। अब यही सेंटेंस अगर कोई लड़की बोलती है तो उसका मतलब हो जाता है मैं खा रही हूं। तो हमने दोनों के लिए ही आई यूज किया, राइट। तो दोनों में ही यूज हो सकता है आई, मी, माइन और वी, अस, आस।
इसी तरह से सेकंड पर्सन में भी अब मैं कहूँ यू आर ईटिंग, अब मैंने अगर एक बॉय को बोला तो यानी तुम खा रहे हो, और गर्ल को बोला तो तुम खा रही हो, ठीक है। तो ये जो यू योर्स है ये भी हम दोनों मेल्स और फीमेल्स के लिए यूज कर सकते हैं। अब अगर हम थर्ड पर्सन की बात करें जो हमारे सामने प्रेजेंट नहीं है, उसमें हमें डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है। देखिए ही, हिम, हिज ये यूज होते हैं मेल्स के लिए, बॉयज के लिए यूज होते हैं ये तीनों Pronouns. शी, हर, हर्स ये हम यूज करते हैं फीमेल्स के लिए यानी गर्ल्स के लिए। और इट जो होता है वो यूज करा जाता है नॉन लिविंग थिंग्स और एनिमल्स के लिए। एग्जाम्पल देती हूँ, मैंने बोला ही इज इन ऑफिस, यानी मैं किसी मेल की बात कर रही हूँ जब मैंने ही यूज करा, यानी वो मेल है। अगर मैं कहूँ शी इज इन ऑफिस, यानी मैं रेफर कर रही हूँ एक फीमेल को। तो यहाँ पे हमें थर्ड पर्सन के लिए ये मेल्स और फीमेल के अकॉर्डिंगली Pronoun यूज करने होते हैं। अब अगर हम प्लूरल Pronouns की बात करें थर्ड पर्सन में, तो ये जो तीनों Pronouns हैं ये सभी के लिए यूज होते हैं, मेल के लिए, फीमेल के लिए, एनिमल्स के लिए और नॉन लिविंग थिंग्स के लिए भी। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूँ दे आर प्लेइंग फुटबॉल, तो यहाँ पे जो मैंने ये दे लगाया है ये हम बॉयज के लिए भी यूज कर सकते हैं और गर्ल्स के लिए भी यूज कर सकते हैं, दोनों के लिए ही हम दे यूज कर सकते हैं। और अगर मैं कहूँ दे आर ईटिंग ग्रास, तो यहाँ पे जो दे यूज करा है ये बहुत क्लियर है कि ये मैंने एनिमल्स के लिए यूज करा है कि कोई एनिमल का ग्रुप है और वो घास खा रहा है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये मैंने यहाँ पे आपको जेंडर समझाया है कि कौन से Pronouns हम मेल्स के लिए यूज कर सकते हैं और कौन से फीमेल्स के लिए यूज कर सकते हैं और कौन से ऐसे Pronouns हैं जो दोनों के लिए यूज कर सकते हैं। अब मैं आपके दे रही हूं एक Practice Exercise Personal Pronouns पर। Underline pronouns and tell person. तो यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस गिवन हैं, हमें सबसे पहले Pronouns आइडेंटिफाई करने हैं और बताना है कि वो कौन सा पर्सन है, यानी फर्स्ट पर्सन है, सेकंड पर्सन है या third person pronoun. So let's see the first sentence. I have not brought any food with me. अब देखिए यहाँ पे कौन से Pronouns हैं। पहला Pronoun हमें दिख रहा है आई, और कोई और Pronoun है इधर देखिए अच्छे से, यस ये है मी। तो ये दो Pronouns हैं और ये दोनों ही Pronouns किसके बारे में बात कर रहे हैं? खुद अपने बारे में।
आई और मी। तो ये कौन सा पर्सन हुआ? फ़र्स्ट पर्सन। दोनों ही Pronouns हैं first person pronoun. Okay, let's move to next sentence. If this pencil is not sharp you can use mine. अब यहाँ देखिए, सबसे पहले आइडेंटिफाई करिए Pronouns को। इस वाले पार्ट में कोई Pronoun नहीं है। यहाँ पे देखिए, हाँ, पहला हमें दिख रहा है यू, और कोई और है Pronoun इधर? हाँ, एक और है माइन। तो यहाँ पे हमने दो Personal Pronouns आइडेंटिफाई कर लिए हैं। अब देखते हैं वो कौन सा पर्सन है। देखिए, ये है यू। यू हम रेफर कर रहे हैं जिससे हम बात कर रहे हैं, यानी ये हुआ सेकंड पर्सन। और ये है माइन। माइन यानी मैं अपने लिए कह रही हूं, तो ये हुआ first person. Next, do not forget to ring me before you come. So first let's identify personal pronouns in this sentence. ये पहला है मी और ये भी है यू। ठीक है, अब देखते हैं कौन से पर्सन है। मी यानी मैं अपने लिए बात कर रही हूं, तो ये हुआ फर्स्ट पर्सन। और यू यानी, यू यानी जब हम दूसरे सामने वाले के लिए यूज कर रहे हैं यू, तो ये हुआ second person. Next sentence, they went to a park for a walk, walking there refreshed them. तो सबसे पहले हम Personal Pronouns आइडेंटिफाई कर लेते हैं। एक तो है ये दे और दूसरा है इधर देम। ठीक है, तो ये दो Personal Pronouns हैं। अब देखिए दे यानी हम किसी और के बारे में बात कर रहे हैं कि वो पार्क में वॉक करने गए थे, तो यानी ये कौन सा हुआ? ये हुआ थर्ड पर्सन। और इसी तरह से जब हमने आगे सेंटेंस में भी उन्हीं के बारे में बात करी है देम कह के, तो वो भी third person, right. Next, why is the dog barking, is it hungry. अब इस सेंटेंस में भी हम किसी से बात कर रहे हैं डॉग के बारे में कि वो क्यों भौंक रहा है, क्या वो भूखा है। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम इधर आइडेंटिफाई करेंगे Pronoun, वो कौन सा Pronoun है? इट। और जैसे कि मैंने बताया हम किसी से बात कर रहे हैं डॉग के बारे में, तो ये क्या बना? डॉग, थर्ड पर्सन। और वैसे भी मैंने आपको बताया है ही, she, it, ये सभी थर्ड पर्सन होते हैं और इनके साथ दे, देम, देयर्स ये भी थर्ड पर्सन Pronouns होते हैं। Next, they are proud of their country, we are proud of ours. तो यहाँ पे Personal Pronouns हैं दे और देयर वी और आर्स। ठीक है, चार Personal Pronouns हैं इधर। अब इन्हें ध्यान से देखिए, पहला हुआ दे, there, we, ours, चार हैं। तो दे और देयर जो है, ये मैंने अभी आपको बताया, ये कौन से होते हैं? ये होते हैं थर्ड पर्सन, ये थर्ड Personal Pronouns हैं। अब वी और आर्स यानी हम अपने बारे में बात कर रहे हैं, तो ये हुए फर्स्ट Personal Pronoun, ये दोनों ही फर्स्ट Personal Pronoun। तो स्टूडेंट्स I hope अब आपको समझ में आ गया है कि कैसे Pronouns आइडेंटिफाई करते हैं, Personal Pronouns कैसे आइडेंटिफाई करते हैं और फिर कैसे उनका पर्सन बताते हैं कि वो फर्स्ट, सेकंड या थर्ड पर्सन। अब एक और Exercise कर रहे हैं हम, fill in the blanks with suitable Personal Pronoun। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स कुछ सेंटेंसेस हैं, ब्लैंक्स गिवन हैं, हमें उनको ब्लैंक्स को फिल करना है Personal Pronoun से। So let's see the first sentence. Dash am ready to help you, dash can depend upon dash. अब देखिए पहला जो ब्लैंक है उसके बाद क्या गिवन है, एम। और मैंने आपको बताया हुआ है कि एम के साथ हमेशा क्या लगता है, आई। तो इधर आएगा I am ready to help you. ठीक है, अब हम, मैं ये बात कर रही हूँ सामने वाले से और यही कंटिन्यू हो रही है ये कॉन्वर्सेशन सेकंड इस पार्ट में, सेकंड सेंटेंस में इसमें। तो यहाँ पे देखिए क्या आएगा इधर, मैं कह रही हूँ कि मैं तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ तो तुम मेरे पर डिपेंड हो सकते हो, यही बनना चाहिए ना, लॉजिकली सेंटेंस यही बनेगा। तो यहाँ पे आएगा you, you can depend upon me. I का क्या बन जाएगा, मी, राइट। अब सेकंड सेंटेंस देखते हैं। Dash are going to Shilpa's birthday party, dash has invited us all. अब इस सेंटेंस को देखिए, इसमें है कि डैश आर गोइंग, यानी अब इधर आ सकता है कि हम शिल्पा की बर्थडे पार्टी में जा रहे हैं या वो शिल्पा की बर्थडे पार्टी में जा रहे हैं। तो यानी वी या दे दोनों आ सकते हैं इधर, अगर हमें सिर्फ फर्स्ट पार्ट देखें तो। अभी इस ब्लैंक को छोड़ देते हैं, हमें नहीं पता कि हम इधर वी लगाएं या दे लगाएं। सेकेंड पार्ट को देखते हैं इस सेंटेंस के, dash has invited us all. तो यहाँ पे डैश किसके बारे में बात हो रही है कि किसने इनवाइट किया है, शिल्पा ने। शिल्पा गर्ल है तो यहाँ पे लिखेंगे हम शी, शी बनेगा उसका pronoun. She has invited us. अब देखिए अस लिखा है, अस यानी हमें, उसने हम, हम सबको इनवाइट किया है, हम। और अस का फर्स्ट पर्सन क्या बनेगा, वी, तो इधर वी लिखा जाएगा। अगर इधर अस की जगह देम होता, she has invited them all, तो ऊपर क्या आता, ऊपर आता दे।
ठीक है, तो ये एक ऐसा सेंटेंस है जहां पे हमने उसके सेकंड पार्ट को पहले देखा है, उसके अकॉर्डिंगली हमने फर्स्ट ब्लैंक को फिल करा है। तो स्टूडेंट्स हमेशा ध्यान रखिए कि हमें ये मैच करने हैं Pronouns. जैसे कि ऊपर वाले इस सेंटेंस में आई, मी, और नीचे में हमने क्या किया, वी, अस या दे, देम। ठीक है, तो ऐसे में मैच करने पड़ते हैं जब ही करेक्ट होते हैं हमारे ये personal pronoun. Third, don't tease the dog dash may bite dash, यानी मैं सामने वाले को जिससे मैं बात कर रही हूँ उसको कह रही हूँ कि डॉग को मत चिढ़ाओ। तो क्या होगा इधर, डॉग के लिए वो तुम्हें काट लेगा, राइट, यही बनेगा इसका सेंटेंस। तो डॉग के लिए मैंने आपको बताया था एनिमल्स के लिए हम यूज करते हैं it, it may bite you. सामने वाले से बात कर रही हूं मैं तो यहाँ पे लिखूंगी you. Next sentence है can dash lend dash your pen dash have misplaced dash. अब स्टूडेंट्स देखिए, कैन हम यूजुअली सामने वाले से परमिशन के लिए यूज करते हैं। जैसे कि आप अपने स्कूल में अपनी टीचर से पूछते हैं can I use washroom, can I drink water, तो आप परमिशन के लिए यूज कर रहे हैं जब आप सामने वाले से बात कर रहे हैं। तो इस सेंटेंस में क्या हो रहा है कि कोई पेन मांग रहा है, ठीक है, तो क्या कहेगा वो, can you lend, अपने लिए मांग रहा है, can you lend me your pen, ठीक है। अब वो सेकंड पार्ट में क्या दे रहा है, वो उसको रीजन बता रहा है कि मेरे से मिसप्लेस हो गया है पेन। I have के साथ आएगा I have misplaced mine, क्योंकि मेरे से मेरा पेन जो है वो मिसप्लेस हो गया है। देखिए आई के साथ क्या लगाया इधर, mine, I have misplaced mine, यानी मैंने मेरे से अपना पेन मिसप्लेस हो गया है। Next, this story is very interesting, have dash dash read dash. तो इसका मीनिंग है कि ये स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है। कोई दो जने आपस में बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है, तो वो पूछ रहा है क्या तुमने ये पढ़ी है, क्वेश्चन मार्क है, तो वो क्वेश्चन पूछ रहा है सामने वाले से। तो क्या आएगा इधर, have you read, और स्टोरी के लिए क्या लगाएंगे, नॉन लिविंग थिंग के लिए it, have you read it, right. Last sentence, Manju has two brothers, dash are older than dash. Manju के दो भाई हैं। अब इधर देखिए क्या है, इधर आर लगा हुआ है, ठीक है, और दो भाइयों की बात हो रही है, तो यहाँ पे क्या आएगा, they, they are older than, Manju के लिए क्या लगाएंगे, हर, फीमेल है वो तो हर लगेगा। तो यहाँ पे हमने लिखा Manju has two brothers, they are older than her. तो ये सारा मैंने आपको इधर समझा दिया है Personal Pronouns के बारे में।
अब हम सीखेंगे next type of pronouns which are demonstrative pronouns. तो demonstrative pronouns क्या होते हैं? Pronoun that is used to point out the object is called demonstrative pronoun. Pronoun जो यूज होता है ऑब्जेक्ट को, किसी भी ऑब्जेक्ट को पॉइंट करने के लिए, उसे कहते हैं demonstrative pronoun. कौन-कौन से वर्ड्स होते हैं जिससे हम पॉइंट करते हैं? जैसे कि दिस, दैट, दीज, दोज. ये सभी वर्ड्स पॉइंट करते हैं ऑब्जेक्ट्स को, तो ये कहलाएँगे demonstrative pronouns. Let's see an example. This is a pen. तो यहाँ पे जो ये दिस है, ये जो वर्ड है, ये पॉइंट कर रहा है पेन को कि ये एक पेन है। तो ये जो दिस है ये हुआ demonstrative pronoun. इसी तरह से दीज आर पेन्स, यहाँ पे भी ये जो वर्ड दीज है ये बता रहा है कि ये पेन्स हैं, पॉइंट कर रहा है पेन्स को, तो दीज बना demonstrative pronoun. That is a book, वो एक बुक है, तो दैट पॉइंट कर रहा है बुक को, तो वो हो गया demonstrative pronoun. Those are your books, वो तुम्हारी बुक्स हैं, तो ये भी जो दोज है वो भी बुक्स को रेफर कर रहा है, उन्हीं को पॉइंट कर रहा है, तो दोज भी है एक demonstrative pronoun. यहाँ पे स्टूडेंट्स एक बात मैं आपको बताना चाहूंगी कि ये जो दिस और दीज है, ये जो demonstrative pronoun होते हैं, ये जो चीजें पास होती हैं उनको पॉइंट करने के लिए यूज होते हैं। जैसे कि ये दिस इज अ पेन, यानी ये मेरे पास है पेन, ठीक है। पर दैट एंड दोज, ये जो demonstrative pronoun है ये उन चीजों के लिए यूज होते हैं जो हमसे दूर होती है। दोज आर योर बुक्स मतलब वो दूर है बुक्स को, ठीक है। और एक बात और, दिस और दैट ये दोनों सिंगुलर चीज को पॉइंट करने के लिए होते हैं जब हम किसी एक चीज की बात कर रहे हैं। पर दीज और दोज प्लूरल चीजों के लिए यूज होते हैं, प्लूरल नाउन्स को जब हम रेफर कर रहे हैं उनके लिए यूज होंगे। स्टूडेंट्स अब हम करेंगे demonstrative pronouns पर एक practice exercise. Question is pick out demonstrative pronouns. तो यहाँ पे सेंटेंसेस गिवन है और दो ऑप्शन है, demonstrative pronouns के दो ऑप्शन है। हमें ये बताना है कि कौन सा demonstrative pronoun इस ब्लैंक में फिल होगा। तो पहला सेंटेंस देखते हैं, Dash was such an interesting experience. अब देखिए यहाँ पे क्या, किस चीज की बात हो रही है? यहाँ पे एक्सपीरियंस की बात हो रही है, ठीक है। एक्सपीरियंस क्या है? सिंगुलर है, तो इसलिए हम क्या यूज करेंगे? दैट यूज करेंगे या दीज यूज करेंगे? हम यूज करेंगे दैट, क्योंकि मैंने आपको बताया था दिस और दैट ये सिंगुलर चीजों को पॉइंट करने के लिए होता है। Next, are dash your shoes, this और दोज। अब यहाँ पे कि, किसकी बात हो रही है? शूज की बात हो रही है। शूज क्या है? प्लूरल है, तो हम क्या यूज करेंगे? दोज, ठीक है। दीज और दोज हम प्लूरल चीजों को पॉइंट आउट करने के लिए करते हैं। Next sentence, you will have to get your own pen, dash is mine, this या दैट, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या बात हो रही है, यहाँ पे कह रहा है कि तुम्हें अपना पेन लाना होगा, ये मेरा है। अब ये यानी एक ही पेन की बात हो रही है, सिंगल पेन है। और यहाँ पे ये जो ऑप्शन है दिस और दैट, ये दोनों ही सिंगुलर के लिए यूज होते हैं। तो हम कैसे डिसाइड करेंगे? ये देखिए, ये जो बात कर रहा है ये अपने पेन की बात कर रहा है, माइन। तो जो वो पेन होगा उसके पास ही तो होगा, ये नहीं है कि वो दूर पड़ा होगा। तो इसलिए हम इधर यूज करेंगे this, this is mine. Next sentence, is dash yours, options those या दैट। अब इसे ध्यान से देखिए, यहाँ पे पहला जो वर्ड है वो है इज, ठीक है। अब इज यानी कि सिंगुलर आना चाहिए इधर, तो क्या है सिंगुलर दोज और दैट में से? दैट। दैट यूज करते हैं हम सिंगुलर चीज के लिए। इज दैट योर्स। अगर इसकी जगह स्टूडेंट्स इधर आर होता तो जब हम यूज करते दोज, क्योंकि दोज प्लूरल चीजों के लिए यूज होता है। Next, please give me one of dash, options those या दैट। अब देखिए स्टूडेंट्स, ऐसे क्वेश्चन हम ज्यादातर गलत कर देते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स इधर जल्दी जल्दी में बस दैट लिख देते हैं, वो गलत है। देखिए इधर क्या लिखा है, इधर लिखा है वन ऑफ, इसका मतलब है कि बहुत सारे हैं उसमें से मेरे को एक दे दो। Please give me one of those, those आएगा क्योंकि बहुत सारे हैं, ठीक है, प्लूरल हैं, तो इधर हम लिखेंगे दोज। तो ऐसे हम demonstrative Pronouns हम चूज करते हैं, सोच समझ के आगे पीछे पढ़कर कि किस बारे में बात हो रही है उसके अकॉर्डिंगली demonstrative Pronoun यूज करा जाता है।